जय हिंद दोस्तों, जब भी किसी की सबसे बेशकीमती चीज़ गुम हो जाती है या फिर कोई उसे उठा के ले जाता है तो उस चीज़ को पाने के लिए सामने वाला व्यक्ति पागल हो जाता है। वो ऐसे ऐसी हरकतें करने लगता है जो कि उसे पागल तक बना सकती है। जी हाँ, बात पड़ोसी पाकिस्तान की ही कर रहा हूँ, जो इस समय पागल होने के कगार पे है, क्योंकि भारत ने उसकी सबसे बेशकीमती चीज को जो पकड़ कर रखी है। वैसे आप लोगों को बात समझ में आ चुकी होगी कि खबर चीन पाकिस्तान के उस संदिग्ध जहाज को लेकर है जिसे भारत द्वारा सीज किए जाने के बाद अब पाकिस्तानी सरकार और पाक आईएसआईएस की ओर से जहरीले बयान आने शुरू हो चुके हैं, क्योंकि फिलहाल चीन पाकिस्तान पे काफी गुस्सा है। तो क्या है पूरी खबर, विस्तार से जानेंगे। बस आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि डिप्लोमेटिक वर्ल्ड की ताज़ा खबरें आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि दो दिन पहले भारतीय नौसेना ने एक संदिग्ध जहाज को पकड़ा। जहाज पकड़ने के पीछे कारण ये था कि इंटेलिजेंस ने नेवी को इनपुट दिए थे कि चीन से पाकिस्तान के कराची बंदरगाह जा रही इस कार्गो शिप में कुछ ऐसा सामान लदा है जो अंतर्राष्ट्रीय न्यूक्लियर अप्रसार संधि के नियमों का उल्लंघन कर रहा है। अब न्यूक्लियर ट्रीटी एक ऐसा समझौता है जिसका उद्देश्य विश्व भर में परमाणु हथियारों के प्रसार को रोकने के साथ-साथ परमाणु परीक्षण पर अंकुश लगाना है। अब इसी समझौते को चीन पाकिस्तान तोड़ रहे थे, क्योंकि नेवी ने जिस पाकिस्तानी कार्गो शिप को हिंद महासागर से मुंबई के नावा शेवा बंदरगाह पर ले गई, उसमें परमाणु और बैलिस्टिक मिसाइल से रिलेटेड कुछ कंपोनेंट्स बरामद हुए, जिन्हें बेचने या खरीदने पर विश्व भर में पाबंदी लगी है। डीआरडीओ की रिसर्च टीम के मुताबिक इसमें एक सीएनसी मशीन मिली है जो न्यूक्लियर प्रोग्राम में इस्तेमाल की जा सकती थी। वैसे सीएनसी मशीन को खासकर स्टील कंपोनेंट्स को सटीकता के साथ काटने के लिए इस्तेमाल की जाती है, लेकिन इसी मशीन से बैलिस्टिक मिसाइल के कलपुर्जे भी काटे जा सकते हैं। इसके अलावा भी संदिग्ध जहाज में न्यूक्लियर प्रोग्राम से संबंधित और बहुत कुछ मिला है, जिसके चलते भारत ने इस पूरे जहाज को ही सीज कर दिया, जिस पर अब पाकिस्तान भारत को धमकियां दे रहा है। देखिए हिंदुस्तान लाइव की रिपोर्ट है जिसके मुताबिक पाकिस्तान ने साफ-साफ कहा है कि उसके जहाज में कोई भी परमाणु हथियार बनाने वाला सामान नहीं था। भारत ने जानबूझकर हमारे शिप को जब्त कर लिया और भारतीय मीडिया झूठ-मूठ की खबरें फैलाकर हमारा नाम बदनाम कर रही है। भारत को ये बिल्कुल भी शोभा नहीं देता कि वो ऐसे सी ट्रैफिक के रूल्स को तोड़े। इसके अलावा पाकिस्तान के आतंकी संगठनों ने तो ये तक धमकी दी कि अगर भारत हमारा जहाज वापस नहीं करता तो हम भारत पे babur cruise missile से हमला कर देंगे, जिसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ भारत ही होगा। यानी दोस्तों आप भी समझ सकते हैं कि पाकिस्तानी सरकार से लेकर पाकिस्तानी आतंकी संगठन भी इस जहाज को लेकर कितनी बेसब्री से इंतजार कर रही है। यानी इस जहाज में कुछ तो ऐसा है जिसके लिए पाकिस्तान इतना तड़प रहा है। तो आप बताइए दोस्तों, क्या हमें ये जहाज पाकिस्तान को वापस लौटाना चाहिए या फिर नहीं?
आपको क्या लगता है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। जय हिंद।